हेलो दोस्तों, आज इस video के बारे में आपको दिखाऊंगा कि दोस्तों ये एक चाइना चेसिस है और दोस्तों ये कुछ भी चेसिस हो सकता है, क्योंकि दोस्तों ये जो चेसिस होता है इसका ये फ्यूज काट गया है। और दोस्तों देखिए ये डिगैसिंग कॉइल का पॉइंट है और ये फ्यूज का पास ये फ्यूज काट गया, ये फ्यूज का पास ये एसी लाइन होता है, ठीक है। तो एक्चुअली फ्यूज़ क्यों काट जाता है इसका ऊपर मेरे चैनल पर दो चार video है, तब भी आपको बता देता हूँ। ये जो डायोड और पीएफ आप देख रहे हो ये पार्ट्स और ये जो पीटीसी आप देख रहे हो ये शॉर्ट होने के लिए भी ये फ्यूज काट जाता है, ठीक है दोस्तों। और इसका जो और रीजन होता है, ये आप जो बड़ा वाला ट्रांजिस्टर देख रहे हो ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने के लिए भी फ्यूज़ काट जाता है और इसका पास और एक भी छोटा सा ट्रांजिस्टर है, ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने के लिए भी फ्यूज़ काट जाता है। और ये फिल्टर कैपेसिटर भी कभी-कभी शॉर्ट हो जाता है। और दोस्तों उसका बाद ये जो दो छोटा वाला इसी सेक्शन पर जो पीएफ ये भी शॉर्ट होने के लिए फ्यूज़ काट जाता है। और दोस्तों मेन फिल्टर कैपेसिटर वो प्रॉब्लम कम होता है। तो आइए इस टाइम आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ कि आ, कौन पार्ट्स शॉर्ट हो गया है, ठीक है। तो फर्स्ट आपको मीटर को बार्जर रेंज पर रखना होगा। तो मीटर को मैं बार्जर रेंज पर रख दिया है, ओके। तो उसका बाद आपको एक बार दिखा देता हूँ कि आप देख लीजिए जो फ्यूज़ ये काट गया है, इसका कोई कनेक्शन नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इस टाइम आप फ्यूज दोबारा लगाएगा और पावर सेक्शन शॉर्ट होगा तो वो फ्यूज फिर भी काट जाएगा। तो इसलिए आपको ये जो चारों डायोड होता है ये डायोड को एक एक करके आपको चेक करके देखना होगा। तो दोस्तों अभी मैं चेक करके देख लेता हूँ और आपको भी दिखा देता हूँ कि डायोड ओके है। और आप एक बार देख लीजिए ये जो ट्रांजिस्टर, ये ट्रांजिस्टर देखिए ये पिन शॉर्ट हो गया है, ये दोनों साइड से ट्वेंटी एट ओम्स का आसपास दिखा रहा है। तो दोस्तों ये ट्रांजिस्टर ऐसा नहीं दिखाएगा तो ये शॉर्ट हो गया। और उसके बाद ये जो नीचे एक ट्रांजिस्टर है और ये भी शॉर्ट हो सकता है, तो इसलिए जो फर्स्ट जो पावर जो मेन ट्रांजिस्टर होता है जो रेगुलेट करता है, तो ये ट्रांजिस्टर को फर्स्ट मैं ओपन करूँगा, ठीक है दोस्तों। ये ओपन करने के बाद आपको आपका एक बार चेक करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों ये ट्रांजिस्टर मैं ओपन किया है और ये ट्रांजिस्टर जिस पोजीशन पर था आपको फर्स्ट दिखाया, और इसका जो नंबर है आपको एक बार दिखा देता हूँ। और ये मैं बार्जर रेंज पर रख के टेस्ट करूँगा, ठीक है दोस्तों। और ये जो ट्रांजिस्टर इस पर यूज़ है डी फाइव जीरो डबल वन, ठीक है, D five zero double one transistor है। और दोस्तों आप देख लीजिए ये ट्रांजिस्टर ये देखिए शॉर्ट है, तब भी एक बार उल्टा करके आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप खुद देख लीजिए ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट है। तो दोस्तों इस पर मैं एक अलग ट्रांजिस्टर लगाऊंगा क्योंकि मेरा पास ये सेम नंबर नहीं है। और दोस्तों ये चाइना किट पर बहुत कुछ सब्सटीट्यूट पार्ट्स आप यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों मेरा पास ये अठारह सौ दो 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 ट्रांजिस्टर है, वन एट ज़ीरो टू का नंबर है ये ट्रांजिस्टर का। तो दोस्तों ये सब्सटीट्यूट नंबर कोई कुछ भी पार्ट्स हो, सब्सटीट्यूट नंबर आप देखना चाहते हो तो प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स फॉलो कीजिए, उसका अंदर एक video में देख के रखा है, ठीक है दोस्तों। तो आपको बहुत कुछ ट्रांजिस्टर, डायोड, कैपेसिटर, उसका सब्सटीट्यूट आपका मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों फाइनली ये ट्रांजिस्टर मैं आपको एक बार लगा के डायरी की सेट ऑन करके दिखाऊंगा। और दोस्तों ये ट्रांजिस्टर ओपन करने के बाद वह जो छोटा वाला ट्रांजिस्टर वो भी आप एक बार चेक कर लीजिए, क्योंकि वो ट्रांजिस्टर शॉर्ट होगा तो उसका बाद ये ट्रांजिस्टर लगाने का बाद आप लाइन दीजिए तो साथ साथ ये भी ट्रांजिस्टर फिर भी काट जाएगा, ये रीज़न होता है, ठीक है। ये ध्यान दे ध्यान दीजिए। तो मैं चेक किया वो छोटा वाला ट्रांजिस्टर वो ओके है, इसलिए मैं वो मैं चेंज नहीं करूँगा, सिर्फ ये ट्रांजिस्टर ही चेंज करूँगा, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों और एक बात, ये ट्रांजिस्टर लगाने का बाद आपको जो करना होगा, पावर रिपेयर करने का समय आप ज़रूर एक 200 वाट बल्ब यूज़ कीजिए, ठीक है। जो एसी मेन फील्ड सप्लाई लाइन होता है उस पर आप यूज़ कीजिए, ठीक है। आपको इस video में दिखाऊंगा। तो दोस्तों देख लीजिए इसका जो फ्यूज काट गया है, आपका पास फ्यूज नहीं है तो आप क्या करेगा। एक्चुअली दोस्तों यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव एम्पेयर का फ्यूज़ यूज़ होता है। तो दोस्तों मेरा पास ये वायर है, आपका पास भी ये वायर है। तो दोस्तों ये दो जो वायर का जो दो पतला वायर होता है, ये आप सिर्फ कनेक्शन कर दीजिए ये फ्यूज़ पर। आप एक वायर कनेक्शन करेगा तो वो भी दो एक दिन बाद और कुछ टाइम चलने का बाद भी वो फ्यूज़ काट जाता है, ठीक है। एक्चुअली सेट ऑन करने का समय ही वो काट जाता है, क्योंकि जो डिगसिंग कॉयल होता है वो लोड देने लोड बहुत होता है कि सेट ऑन करने का समय, ठीक है। तो इसलिए दो फ्यूज़ वायर आपको लगाना होगा, ठीक है। और लगाने का बाद दोस्तों आप देख लीजिए मैं लगा दिया और आपको दिखाता हूँ। जो ट्रांजिस्टर मैं लगाया वो ट्रांजिस्टर को मैं सोल्डरिंग कर लेता हूँ। आप ये ट्रांजिस्टर को अच्छा करके सोल्डरिंग कर दीजिए, क्योंकि ये ट्रांजिस्टर लूज होने के बजाय आपका पावर भी प्रॉब्लम फिर भी हो जाने का चांस होता है और ट्रांजिस्टर भी काट जाने का चांस होता है। तो दोस्तों ये ध्यान दीजिए और अच्छा करके पीसीबी को सोल्डरिंग कर दीजिए ये ट्रांजिस्टर को, ठीक है। तो दोस्तों ये ट्रांजिस्टर को मैं सोल्डरिंग कर दिया और उसका बाद इसका जो टांग बड़ा था ये मैं काट कर देता हूँ कटर से।
तो दोस्तों ये काम करने का समय इसका जो वायरिंग होता है ये बहुत छोटा था, इसलिए मैं ओपन करके रखा है। तो दोस्तों इसी का टाइम मैं इसका एसी कॉर्ड जो स्विच का साथ कनेक्शन है ये मैं कनेक्शन कर देता हूँ और फाइनली मैं इसका डिगसिंग कॉयल का कॉयल में कनेक्शन कर देता हूँ। तो इसका जो जो वायरिंग मैं ओपन करके रखा था वो मैं सभी कनेक्शन कर देता हूँ, ठीक है। और इसका जो दो स्पीकर पॉइंट ये मैं कनेक्शन कर देता हूँ। और उसका बाद इसका जो पैनल स्विच है, पैनल बॉटम स्विच, ये कनेक्शन कर देता हूँ। और उसका बाद जो सेंसर होता है और इंडिकेटर जिस बोर्ड बोर्ड का साथ कनेक्शन है मैं पूरा ही कनेक्शन कर दिया। और उसका बाद दोस्तों देखिए ये मैं एक सीरीज लाइन से टेस्ट करूँगा। दोस्तों ये मैं मेरा एक सीरीज बोर्ड है, ये जो ग्रीन वाला वायरिंग वायर आप देख रहे हो ये सीरीज लाइन से मैं कनेक्ट करके रखा है। ये 200 वाट सीरीज बल्ब है, ठीक है। तो पावर का कुछ भी पार्ट्स अभी प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों देखिए ये लैम्प जल गया और ये जलने का बाद ये ऑफ हो गया है। तो दोस्तों पावर का प्रॉब्लम जब होगा तो ये लैम्प कंटिन्यू जलेगा। एक्चुअली पावर का प्रॉब्लम जो होता है, पावर कुछ भी पार्ट्स शॉर्ट होने के लिए वो लैम्प कंटिन्यू जलेगा। तो इसलिए आपको साथ साथ ऑफ कर ऑफ कर देना होगा और उसका बाद आपको पावर भी अच्छा करके चेक करना होगा, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों इस video में आपको एक बहुत बड़ा खुशखबरी देने वाला हूँ कि दोस्तों मैं एक टेलीग्राम चैनल और टेलीग्राम ग्रुप बनाया और दोस्तों पहले से ही मैं एक फेसबुक पेज बनाया। तो दोस्तों आप एक एक करके वो जो चैनल टेलीग्राम चैनल पर फर्स्ट ज्वाइन हो जाइए और उसका बाद टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो जाइए और दोस्तों आप फेसबुक पेज पर ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है दोस्तों। इसके लिए आपको बहुत फ़ायदा होगा और आप वहाँ पर आके आपका जो प्रॉब्लम आप डिस्कस कर सकते हो। और दोस्तों ये सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे के रखा है। Thank you दोस्तों ये वीडियो पूरा देखने के लिए।